भाई किसी बंदे ने ट्विटर पे लिस्ट डाली उन superstars की जिन जिन को हराया है रोमन रेंस ने अपने इस टाइटल रेन के दौरान, जिसमें विंडम नाम के बंदे ने ट्वीट करके लिखा कि take my name off that shit and I am like भाई तुम्हारा नाम तो है भी नहीं, आप कौन हो Windham ji? No but in all seriousness I think Bray Wyatt का नाम होना भी नहीं चाहिए उस लिस्ट में because I don't know कि ट्रिपल थ्रेट को हम कैसे कंसिडर करें, क्या हमें ट्रिपल थ्रेट के superstars को कंसिडर करना भी चाहिए या नहीं? But hey let's be honest अगर होता भी तो भी क्या ही होता, लिस्ट में नाम तो आना ही था। मतलब आप गोल्डबर्ग से हार गए भाई। और सेथ रॉलिंस ने तो ट्वीट करके लिख ही दिया fake news because Seth Rollins हारा थोड़ी था बंदा, वो तो रेफरी ने क्या बोलते हैं डिस्क्वालीफाई करवा दिया। तो क्या मैं चैंपियंस ऑफ the world, मैं हूं 3dxchetan एंड आज का टाइटल क्या मस्त है, 10 WWE superstars who have been failed by WWE, लेकिन फिर भी कंपनी में है। मतलब it is like कि स्कूल में अगर आप फेल हो जाए लेकिन आप फिर भी उस स्कूल में हो, पर देखा जाए तो उस केस में जो है मेहरबानी <laughs> स्कूल की होगी, हमारी थोड़ी। लेकिन इस केस में उल्टा है, इस केस में मेहरबानी होगी superstars की कि अरे तुम अभी भी इस कंपनी में टिके हुए हो। <laughs> Like this is how opposite it works. Well let's see कि कौन कौन से superstars है। ऑफकोर्स एक दो तीन सुपरस्टार जितने भी होंगे वो छोड़ देंगे हम कमेंट्स डिस्क्रिप्शन के लिए, क्योंकि उसमें लिंक होगा, आप वहां पर जाकर देख सकते हो कि कौन कौन से सुपरस्टार छोड़े हुए हैं। जिसकी शुरुआत ही करी है उन्होंने एक बहुत ही तगड़े एजेंडे के साथ, Mustafa Ali. Well in case you don't know, recently अगर आपको किसी को बताना है कि कौन सबसे ज्यादा वेला है तो आप उससे पूछो कि क्या आप फ्री अली नाम का ट्विटर ट्रेंड यूज करते हो, और अगर वो हाँ बोलेगा तो समझ लेना यस, उससे बड़ा वेला दुनिया में कोई नहीं है। बट मुस्तफ़ा अली के लिए ऑल ऑफ अ सडन जो लोगों का या कह लीजिए ऑल एलीट wrestling के फैंस का जो प्यार जागा है, इट इज इनक्रेडिबल. एंड उनको भी पता है कहीं ना कहीं कि ऑल एलीट wrestling से अगर कुछ मजा आता है तो वो बेसिकली डेब्यू देखने में आता है। तो इस समय वो होप कर रहे हैं कि भाई करंट प्रोडक्ट को छोड़ो यार, हमें तो बस अली के डेब्यू की इंतजार है कि कब अली देखने को मिलेंगे, इसीलिए प्लीज फ्री करो। और wwe के पार्ट से ये गलती है कि भाई ये सब चीज़ जब पब्लिक हो जाती है आजकल की दुनिया में तो आपको रिलीज कर देना चाहिए, स्पेशली जब वो बंदा खुद रिलीज की डिमांड कर रहा है। एंड मुझे एक समझ में नहीं आती चीज़, लोग मुस्तफ़ा अली के वो उस एलिमिनेशन Chamber के बारे में क्या बात करते हैं कि किस तरह से एलिमिनेशन Chamber का जो स्पॉट था वो कोफी किंगस्टन ने खा लिया था। एक मिनट, तो क्या उसकी जगह Mustafa Ali versus Daniel Bryan होने वाला था चैंपियनशिप के लिए और मुस्तफ़ा अली जीतने वाले थे? क्या पागल बना रहे हो, <laughs> ऐसा ऐसा हो ही नहीं सकता। <laughs> बट हाँ ये कह सकती हो कि जो रेट्रीब्यूशन था वो तो डेफिनेटली एक फेलियर प्रोजेक्ट था। देखो मेरी उम्मीदें तो थी, बट शायद बिना ऑडियंस के ये वाला प्रोजेक्ट फेल होने के ही कगार पर आना था। तो एनीवेज पहला नाम मुस्तफ़ा अली है एंड do I think कि वो wwe में फेल हुए? एब्सोल्युटली। अगला नाम है सेड्रिक अलेक्जेंडर। सेड्रिक अलेक्जेंडर की स्टोरी अगर आपको नहीं पता तो एक CWC आया करता था क्रूजर वेट क्लासिक, जिसमें सेड्रिक अलेक्जेंडर थे और उन्होंने ऐसे तगड़े तगड़े मैचेस दिए थे कि भाई ट्रिपल एच ने उन्हें कॉन्ट्रैक्ट ऑफर कर दिया वहीं पे।
और लाइक हर कोई इमोशनल था। मतलब उस टाइम पे तो सी डब्ल्यू सी के superstars की अलग ही वैल्यू हो रही थी। हमें तो लग रहा था कि भाई कहीं यही तो नेक्स्ट बिग थिंग नहीं है, लेकिन फिर आ, आगे आते आते हमें पता चला ओ अपने अपने घर में सब शेर होते हैं, लेकिन जब एक्चुअल में किंगडम के अंदर जाते हैं तब पता चलता है अच्छा ये वाला भी एनिमल है, ओ भाई ये वाला भी एनिमल है। पर सेड्रिक अलेक्जेंडर का मैं ये कह सकता हूँ कि उन्हें जितना भी टाइम मिलता है या फिर जितना भी छोटा सा you know performance देने को मिलती है, I think वो उसमें किल ही करते हैं। तो मेरे हिसाब से सेड्रिक अलेक्जेंडर मैं नहीं कहूँगा कि फेल हुए, हाँ रिएक्शन ग्रैब करने में जरूर फेल हुए होंगे, जो कि बहुत मुश्किल होता है कैजुअल ऑडियंस से लेने में। लाइक अगर आप एनएक्सटी में एईडब्ल्यू में जाओगे तो आपको बहुत ईजी है आपको अटेंशन ग्रैब करने के लिए, लेकिन कैजुअल ऑडियंस के सामने भाई मुश्किल ही रहेगा। Do I think कि क्या सेड्रिक अलेक्जेंडर फेल हो गए? वेल कंसिडरिंग कि लैशली बेचारे अपने बंदों को ही मार रहे हैं और उसमें से एक सेड्रिक अलेक्जेंडर भी है, I would say yes. अगले सुपरस्टार है द वाइकिंग एक्सपीरियंस, ओ ओ ओ और maybe the Viking Raiders. Well शुरुआत ही इनकी फेल होने से हुई थी, जब शुरू में ही इनका द वाइकिंग एक्सपीरियंस नाम पड़ गया था, तो वो जो एक्सपीरियंस था वो वहीं से ही खराब होना चला हो गया था यूजर्स का। और उसके बाद से तो हमको पता ही था, लाइक मेरे को पहले से ही पता था, अगर आप मेरे से पूछोगे कि ऐसे गिमिक्स जो है नहीं चलते, और स्पॉइलर अलर्ट वीर महान का गिमिक भी नहीं चलेगा। I know कि एज एन इंडियन मेरे को ये नहीं बोलना चाहिए था, बट एज एन अमेरिकन उनको पता नहीं क्या है, उनको यही वाला गिमिक लगता है कि इंडियंस जो है बस ऐसे ही रहते हैं हमेशा और यही गिमिक से हम पैसा कमाएंगे। देख लेना, कमा के पता चल जाएगा भाई ये नाइनटीन नाइंटीज़ नहीं है जहां पर तुम्हारे अर्थक्वेक जैसे superstars आ जाएंगे और लोग पागल हो जाएंगे कि अरे ये, ये कौन आ गया। आजकल चलेंगे Austin Theory type superstars. Do I think के वाइकिंग रेडर्स फेल हो गए? <laughs> एब्सोल्युटली। मतलब इतने, इतने टाइम से वो मेन रोस्टर के अंदर है और ऐसा लगता है कि अच्छा अभी अभी तो बेचारे ये आए हैं, नहीं भाई बहुत टाइम से आ रखे हैं। अगला सुपरस्टार है नाकामुरा शिंस्के। शिंस्के नाकामुरा भाई क्या गजब की सक्सेस स्टोरी थी स्टार्टिंग में, मतलब जॉन सीना को हराना आते ही, समझ रहे हो, एंड then royal rumble जीतना, रेसलमेनिया में जाना, AJ Styles versus Nakamura. But I think जो वो लो ब्लो था, जिसका भी आइडिया था ब्रो, उसने बहुत ही बड़ा रिस्क लिया। I think Shinsuke Nakamura को वहीं पे डिसएग्री कर देना चाहिए था, बिकॉज नाकामुरा की सबसे बड़ी ही पावर वही थी कि वो लोगों से इंटरेक्ट कर पा रहे थे बिना बात किए, उनके जो बॉडी का मूवमेंट थी वो ऑडियंस से बात करती थी। तो मेरे हिसाब से वो वैसे ही अगर नेचुरल रहती और वहाँ मतलब बिना हील टर्न किए वहाँ से वो उनका फ्लो जारी रहता ना, मेरे को नहीं लगता कि शिंस्के नाकामुरा आज वो नाकामुरा होते जिन्हें हम जानते, जिन्हें हम ये चाहते कि अरे भैया इसके पास चैंपियनशिप ना ही रहे तो अच्छा है। तो मेरे को लगता है कि वो लो ब्लो बहुत ही बड़ा टर्निंग पॉइंट था नाकामुरा के करियर का, या कह लीजिए उनके डाउन हिल का। अगला सुपरस्टार है Ricochet.
Ricochet is a good superstar man मतलब वो बंदा क्या क्रिएटिव क्रिएटिव मूव्स लाता है हर बार specially when it comes to selling other people's move वो उसमें भी चैंपियन है। और लाइक ricochet के पास चैंपियनशिप भी थी ना if I am not wrong शायद यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप बट हाँ वो ऐसा हमें उतनी रिमेम्बरेबल नहीं लगती। बट जो चीज़ मेमोरेबल है ना, वो पता है कौन सी है? जब ड्रू मैकिंटायर ने एलिमिनेट किया ब्रॉक लेसनर को with the help of Ricochet I think वो ricochet का बिगेस्ट कॉन्ट्रीब्यूशन था in this entirety of his career और ऑफ़ कोर्स एज सच मैं कहूँगा कि ricochet ने उतना कुछ इम्पैक्ट क्रिएट नहीं कर पाए। मतलब ऐसे लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि अच्छा नहीं, जैसे रे मिस्टीरियो ने आके इम्पैक्ट क्रिएट किया था, वैसे ricochet अब करेंगे। आज आज की जनरेशन में मुश्किल इसीलिए क्योंकि आजकल बहुत सारे ऐसे superstars मिलेंगे। मिस्टीरियो के टाइम पे he was one of a kind he was doing alone और कोई उस टाइम पे नहीं कर रहा था। तो इसीलिए मिस्टीरियो के पास एक ऑप्शन था मतलब हाई रिस्क भले ही था, लेकिन उनको हाई रिवॉर्ड भी मिला। लेकिन ricochet के केस में भाई साहब हाई रिस्क है, लेकिन रिवॉर्ड की गारंटी उतनी नहीं है। Do I think he failed in W W maybe yes maybe no and final superstar is Finn Balor भाई साहब, इतने सारे बिस्किट्स लेके बैठा है वो बंदे अपने पेट पे। एंड मेरे को समझ में नहीं आता जिसकी इतने अच्छे पैक्स हों, वो बंदा कैसे कैसे एक हार सकता है रोमन रेंज से? <laughs> नहीं, मज़ाक कर रहा हूँ। मतलब कैसे गिर सकता है एक रोप्स से? मतलब तुम्हारी लड़ाई रोमन रेंज से हो रही है तो वो कैमरामैन आके तुम्हारी रोप्स क्यों काट रहा है भाई? And Finn Balor is one of the nicest dudes I think और मेरे को लगता है कि उस बंदे को आप कोई भी काम दोगे वो करेगा शिद्दत से। तो मेरे को लगता है कि जो उनकी इंजरी थी ना स्टार्टिंग में I think W ने वहाँ पे उन पर थोड़ा ट्रस्ट लूज करना शुरू कर दिया, जब सेथ रॉलिंस के साथ finn balor का मैच था। लाइक जस्ट इमेजिन कि जब वहाँ पर उन्हें चैंपियनशिप जीतने का मौका मिला that means कितना ट्रस्ट वर्दी होंगे finn balor बट जैसे ही वो इंजरी हुई और उनका सबका ट्रस्ट गिर गया, उनको लगा कि भाई ये तो इंजरी प्रोन बंदा मिल गया है हमको। तो उसके बाद से वी नो कि finn balor को ऐसा जितने बड़े मौके नहीं मिले। And now he is forty years old और अगर इस साल 2022 में मैं सही में finn balor को ही देखना चाहता हूँ कि सिर्फ़ कि क्या होगा उनके साथ बिकॉज़ अगर इस साल में कुछ भी नहीं हुआ स्पेशल देन एक्सपेक्ट कि Finn Balor is leaving W W और नहीं भी लीव किया तो भी समझ लेना कि वो ज़्यादा कुछ नहीं कर पाएँगे wwe के अंदर। तो इसीलिए इस साल मेरे हिसाब से finn balor को मिलना चाहिए कुछ special universal championship I don't know W W championship I don't know but something जिसमें कैमरामैन का इन्वॉल्वमेंट ना हो उनको हरवाने में। <laughs> एनीवेज कमेंट्स में लिखकर बताओ इनमें से कौन सा ऐसा सुपरस्टार था जो कि आपके अकॉर्डिंग फेल हुआ है, लेकिन अब आप चाहते हो कि वो you know इस साल पास हो जाए। मैं पर्सनली चाहता हूँ अगर दो सुपरस्टार मेरे को पिक करना है I will pick Finn Balor and Shinsuke Nakamura. Comments में लिखकर बताओ अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, चैनल सब्सक्राइब करो।
wrestling फैंस को पास बुलाया, मीठे शब्दों से सबका दिल था चुराया, अपने नाम का सच टम था बनाया, दो लाख का इसने परिवार था जुटाया। पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।